नमस्कार, साक्षी न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। एक कहावत है, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात तें सिल पर परत निशान। यानी कुएं से पानी खींचने के लिए बर्तन से बांधी हुई रस्सी कुएं के किनारे पर रखे हुए पत्थर से बार बार रगड़ खाती है तो पत्थर पर भी निशान बन जाते हैं। ठीक इसी प्रकार बार बार अभ्यास करने से कोई भी कई नई बातें सीखकर उनका जानकार, उनका विशेषज्ञ हो सकता है। हम यह कहावत आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि Kerala में एक माँ और बेटा दोनों ने साथ ही पब्लिक सर्विस कमीशन की परीक्षा पास की है और अब सरकारी नौकरी करने जा रहे हैं। मलप्पुरम में रहने वाली बिंदु और उनके बेटे विवेक ने एक साथ ही लोक सेवा आयोग की परीक्षा पास की है। एक और जहां मां ने एलजीएस की परीक्षा पास की है तो वहीं दूसरी ओर बेटे ने एलडीसी परीक्षा पास की है। बयालीस साल की बिंदु का कहना है कि जब बेटा विवेक दसवीं कक्षा में था तब उसे पढ़ाने और प्रोत्साहित करने के लिए उन्होंने खुद किताबें पढ़ना शुरू किया था। इसी दौरान उन्हें Kerala लोक सेवा आयोग की परीक्षा की तैयारी करने की प्रेरणा मिली। बिंदु पेशे से बीते दस सालों से आंगनबाड़ी शिक्षिका हैं, लेकिन अब उनकी ज़िंदगी बदलने जा रही है। जब से बिंदु और उनके बेटे ने परीक्षा पास की है तब से उनके घर पर मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ है। बिंदु ने एक टीवी चैनल पर साक्षात्कार के दौरान कहा कि उन्होंने लास्ट ग्रेड सर्वेंट यानी एलजीएस परीक्षा पास की है, जिसमें उनकी नाइन्टी सेकेंड रैंक आई है, जबकि उनके 24 वर्षीय बेटे ने अवर श्रेणी लिपिक यानी एलडीसी की परीक्षा पास की है। उनके बेटे की अड़तीसवीं रैंक आई है। बिंदु ने कहा कि उन्होंने शुरुआत अपने बेटे को पढ़ाई के लिए प्रोत्साहित करने के लिए की थी, इससे उन्हें प्रेरणा मिली, जिसके बाद उन्होंने एक कोचिंग केंद्र में दाखिला लिया। इसके साथ ही उन्होंने अपने बेटे विवेक का स्नातक होने के बाद उसका भी वहां दाखिला करा दिया। बिंदु ने कहा कि उन्होंने एलजीएस के लिए दो बार और एलडीसी के लिए एक बार कोशिश की, लेकिन चौथा प्रयास उनका सफल रहा। उन्होंने बताया कि उनका वास्तविक लक्ष्य आईसीडीएस पर्यवेक्षक परीक्षा थी, जबकि एलजीएस परीक्षा पास करना एक बोनस है। बिंदु ने कहा कि पीसीएस परीक्षा पास करने की बार-बार की कोशिश में कोचिंग सेंटर में उनके शिक्षकों, उनके दोस्तों और उनके बेटे ने उन्हें प्रोत्साहित किया और समर्थन भी दिया। बिंदु के बेटे विवेक ने साक्षात्कार के दौरान कहा कि हम दोनों एक साथ पढ़ाई नहीं करते थे, लेकिन वे कुछ विषयों पर चर्चा जरूर करते थे। बेटे का कहना है कि मैं अकेले ही पढ़ाई करना पसंद करता हूं। इसके अलावा माँ हमेशा पढ़ाई नहीं करती हैं, वह समय मिलने पर और आंगनबाड़ी की ड्यूटी के बाद ही पढ़ाई करती हैं। हम आपको बता दें कि Kerala में स्ट्रीम टू पदों के लिए आयु सीमा चालीस है, लेकिन विशिष्ट श्रेणियों के लिए कुछ अपवाद भी हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग समूह में छूट तीन साल के लिए है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और विधवाओं के लिए यह छूट पाँच साल के लिए है। बहरहाल बिंदु और उनका बेटा विवेक तमाम लोगों के लिए प्रेरणा बन गए हैं कि अभावों के बावजूद यदि लगन हो तो जीवन में कुछ भी हासिल किया जा सकता है और लक्ष्य हासिल करने के लिए उम्र कोई मायने नहीं रखती।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।